हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो तुम? होपफुली तुम सभी स्वस्थ और मस्त होगे और इंतज़ार कर रहे होंगे हमारी फिर से आने वाली इस नई Story का। तो बिना टाइम वेस्ट करे हम अपनी Story को शुरू करते हैं। तुम सब जल्दी से अपनी आँखें बंद कर लो ताकि तुम इस Story को इमेजिन कर पाओ एक मूवी की तरह। तो चलो इस Story को शुरू करते हैं। हमारी आज की Story है तुम्हारे प्यारे Pikachu के बारे में। जैसा कि हम सब जानते हैं, Pikachu एक प्यारा सा छोटा सा एनिमल है, लेकिन इसके पास मैजिकल पावर है। जब इसे गुस्सा आता है तो इसके अंदर गजब की मैजिकल पावर आ जाती है, इसके अंदर गजब का पावर आ जाता है। ये एक्सट्रीमली स्ट्रांग बन जाता है, एक्सट्रीमली फास्ट बन जाता है। तो हमारे इस प्यारे से Pikachu की Story को हम शुरू करते हैं। एक दिन की बात है, ये Pikachu एक जंगल में खेल रहा था और इस जंगल में खेलते खेलते उसे एक प्यारी सी बटरफ्लाई नजर आई। उस बटरफ्लाई के प्यारे प्यारे पंखों को देखकर इसका मन मचल गया। इसने सोचा मैं इस बटरफ्लाई को पकड़ लेता हूँ और वो उस बटरफ्लाई को पकड़ने के लिए जैसे ही आगे बढ़ा, बटरफ्लाई तो उसके हाथ में ही नहीं आई। वो एक फूल से दूसरे फूल पर, दूसरे फूल से तीसरे फूल तक उड़ती ही जा रही थी और उसके हाथ ही नहीं आ रही थी। और Pikachu उसे पकड़ने की कोशिश करे ही जा रहा था, करे ही जा रहा था। तो बटरफ्लाई ने मुस्कुराकर कहा, मेरे प्यारे Pikachu, तुम कितने भी स्ट्रांग हुए, तुम कितने भी फास्ट हुए रनिंग में, पर तुम मुझसे नहीं जीत सकते। Pikachu ने कहा, ठीक है, ऐसी बात तो चलो हम दोनों रेसिंग करते हैं और देखते हैं कि कौन फर्स्ट आता है। बटरफ्लाई ने कहा, ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। वन टू थ्री, और दोनों ने भागना शुरू कर दिया। बटरफ्लाई आकाश में उड़ती जा रही थी, उड़ती जा रही थी और उसको देखते हुए Pikachu भी स्पीड में भागता जा रहा था, भागता जा रहा था। और इस रेसिंग के चक्कर में उसे पता ही नहीं चलिया चला कि वो कब अपने जंगल से बहुत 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 दूर निकल आया था। उसका जंगल बहुत दूर पीछे छूट गया था जिस जंगल में उसका घर था। अब वो एक बहुत ही अजीब सी नई जगह पर था और ये उसके जंगल से बहुत ही अलग थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये कौन सी जगह है। इस जगह पर एक बहुत ही अजीब सी चीज थी। इस जंगल में, इस जगह पर सिर्फ और सिर्फ रैबिट्स थे। Yellow rabbits, pink rabbits, white rabbits, यहाँ सिर्फ और सिर्फ रैबिट्स थे, यहाँ और कोई एनिमल नहीं था। उसे बड़ा अजीब लगा कि ये बड़ी अजीब जगह है और वो देखता रहा बटरफ्लाई कहाँ गायब हो गई, बटरफ्लाई भी नज़र नहीं आ रही थी। अब वो इस नई जगह पर बिल्कुल अकेला था। वो गुमसुम हो गया, वो रोने लग गया। उसे अपने मम्मी पापा की याद आने लगी। जब वो रोने लग गया तो वहाँ से गुजरने वाले एक बुज़ुर्ग रैबिट ने और एक यंग रैबिट ने उसे देखा और प्यार से आके उससे पूछा कि तुम कौन हो? तुम रैबिट जैसे तो दिखते हो, तुम्हारे दो कान हमारे जैसे हैं लंबे लंबे, तुम्हारा फेस भी थोड़ा थोड़ा हमसे मिलता है, पर तुम्हारा कलर भी हमसे अलग है, तुम येलो ब्लैक हो और तुम कौन हो? तब उस Pikachu ने बड़े रोते हुए मायूस शब्द में दुखी होकर कहा कि मैं बहुत दूर जंगल में रहता हूँ, वहीं मेरे माँ बाप हैं और एक बटरफ्लाई से रेसिंग करते करते मैं यहाँ आ गया हूँ। मुझे अपने घर का रास्ता भी नहीं मालूम, मैं कैसे अपने घर जाऊँगा, मैं बिल्कुल अकेला हूँ, मुझे भूख भी लगी है, रोने लग गया। तो उस बुजुर्ग रैबिट ने और उस यंग रैबिट ने कहा, अरे बेटा तुम रो नहीं, चलो तुम हमारे साथ चलो, तुम हमारे घर रहो और तुम ऐसे बिल्कुल भी मत सोचो कि तुम्हारे पेरेंट्स नहीं हैं तो तुम्हारा ख्याल कौन रखेगा, तुम हमारे घर चलो और तुम हमारे घर रह सकते हो। वो दोनों ही रैबिट बहुत अच्छे थे और ये कहते हुए वो Pikachu का हाथ पकड़कर उसे अपने घर ले आए। जब वो अपने घर लाए तो Pikachu ने देखा इस घर में ममा रैबिट, पापा रैबिट, दादाजी रैबिट, दादी जी रैबिट और उस रैबिट के छोटे छोटे चार बच्चे। Pikachu को ये घर बहुत अच्छा लगा। जैसे ही घर घुसने के साथ ममा रैबिट को पता चला कि Pikachu भूखा है, उसे जल्दी जल्दी Pikachu के लिए बहुत टेस्टी खाना बनाया और Pikachu को दिया। और ये पूरी फैमिली Pikachu का बहुत ध्यान रखती थी। भागते भागते Pikachu के पैर में थोड़े घाव हो गए थे, उन्होंने पैरों में मलहम लगाकर पट्टी बाँध दी। बच्चे Pikachu को भैया भैया कह के बोलते थे और इस तरह से Pikachu को इस नई फैमिली में लगा ही नहीं कि वो अपने पेरेंट्स से बिछुड़ गया है। वो दिन भर बच्चों के साथ खेलता था तो और Pikachu बहुत स्ट्रांग था, तो वो दोपहर को खेतों में जाकर पापा पिका पापा रैबिट की हेल्प करता था। शाम को दादी जी रैबिट और दादाजी रैबिट के साथ मंदिर जाता था और इस तरह से पूरा दिन उसका कैसे निकल जाता था उसे पता ही नहीं चलता था। इस गाँव में, इस रैबिट वाले जंगल में सारे रैबिट्स बहुत ही अच्छे थे। वो सभी Pikachu को बहुत प्यार करने लगे और इस नई जगह पर Pikachu को बहुत ही अच्छा लग रहा था। धीरे धीरे करते हुए दिन बीतने लगे, महीने बीतने लग गए। अब एक दिन Pikachu ने ये ऑब्जर्व करा कि आज इस गाँव के सारे रैबिट के चेहरे उतरे हुए हैं या किसी के भी चेहरे पे वो स्माइल नहीं जो हमेशा रहती है। और आज वहाँ पे ढोल बजा बजा कर एक रैबिट अनाउंसमेंट कर रहा है, लोगों को बोल रहा है कि आज बहुत खास मीटिंग है और तुम सभी को आना है, सभी रैबिट्स को वहाँ आना है और सभी बुजुर्ग और जवान रैबिट वहाँ आएँगे, बच्चे नहीं आएँगे।
तो Pikachu ने सोचा कि किस चीज़ की मीटिंग है। वो जब घर गया तो उसने दादाजी से और मम्मा पापा रैबिट से पूछा। उसने देखा कि आज दादाजी दादी जी रैबिट और मम्मा पापा रैबिट भी बहुत चिंता में हैं। वो उनके चेहरे बुझे हुए हैं, उनके दिमाग में कोई टेंशन है जो वो बता नहीं रहे हैं। बच्चे खेलने में मस्त थे, लेकिन सारे जंगल के रैबिट्स के चेहरे पर एक बहुत बड़ी टेंशन नजर आ रही थी। Pikachu को समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या है क्या है। Pikachu ने मम्मा और पापा रैबिट से पूछा भी, दादा दादी रैबिट से भी पूछा, प्लीज़ मुझे बताओ कि क्या बात है। पर उन्होंने उसकी बात टाल दी और उसने कहा, नहीं तुम छोटे बच्चे हो, तुम बच्चों के साथ बैठोगे और तुम मीटिंग में भी नहीं आओगे। दादाजी ने डांटते हुए कहा कि तुम प्रॉमिस करो तुम मीटिंग में भी नहीं आओगे। Pikachu ने कहा, ओके दादाजी मैं नहीं आऊँगा। और शाम को गांव के सारे बड़े रैबिट्स और बुजुर्ग रैबिट एक जगह पे जमा हो गए। Pikachu का मन नहीं माना और Pikachu ने कहा कि जाकर मैं देखूं तो सही कि क्या बात है जिसके वजह से सारे रैबिट्स इतने परेशान हैं। वहां जाकर मीटिंग की बातें शुरू हो गई और मीटिंग की बातें शुरू होते ही Pikachu की नज़र, Pikachu की समझ में सारी Story आ गई। सारा वाकया क्या है, क्या दास्तां है जिसकी वजह से यहाँ के रैबिट्स दुखी हैं। नया साल आने वाला था। Pikachu सोच ही रहा था कि नए साल का कोई सेलिब्रेशन नहीं, यहाँ उल्टे सब लोग मायूसी मना रहे हैं। पर आज इस मीटिंग में छुप कर Pikachu ने जब सारी बातें सुनी तो उसकी समझ में आ गया कि माजरा क्या है। माजरा ये था कि इस गांव में न्यू ईयर पे पास ही के जंगल के टाइगर्स आते थे और यहाँ के एनिमल्स को, रैबिट्स को मार मार कर ले जाते थे। उन्हें यंग रैबिट्स का मांस बहुत पसंद था तो यंग रैबिट्स को मार मार कर ले जाते थे। तो इन सारे रैबिट्स ने मिलकर उन टाइगर से रिक्वेस्ट करी कि हम अपने में से चुनकर आपके सामने खड़े हो जाएंगे अपनी बलि देने के लिए, पर आप हमारे बच्चों को छोड़ दो। तो आज भी मीटिंग में जब ये डिसाइड होने लग गया कि इस बार कौन अपनी बलि देगा, तो मम्मा और पापा रैबिट ने कहा इस बार हम अपनी बलि देंगे। तब दादाजी और दादी जी रैबिट ने कहा नहीं, तुम अभी जवान हो, तुम्हें खेती बाड़ी और इस पूरे गांव को, इस जंगल को तुम्हारी ज़रूरत है, हम अपनी बलि देंगे। सारे बुजुर्ग रैबिट्स ने डिसाइड कर लिया कि इस बार न्यू ईयर रात, न्यू ईयर वाले दिन बच्चों को घर में छुपा दिया जाएगा, यंग रैबिट्स को घर में छुपा दिया जाएगा और सारे बुजुर्ग रैबिट बाहर खड़े हो जाएंगे उस चबूतरे पर जहां आकर वो टाइगर इन्हें खा जाएगा और बाकी सारे रैबिट्स सेफ़ रहेंगे, एटलीस्ट वो शिकार नहीं बनेंगे। तो ये जब सुना और सारे जवान जो रैबिट थे वो बार बार बुज़ुर्ग रैबिट उससे बोल रहे थे कि नहीं, आप हमारे सिर की छत हो, आप हमारे बुज़ुर्ग हो, आपको हम इस तरह बलि नहीं दे सकते। लेकिन बुज़ुर्गों ने जिद की कि नहीं, इस बार हम अपनी बलि देंगे। और फाइनली वो मातम की रात आ गई, वो था new year new year night. New year night वाले दिन तो इस घर गाँव में जैसे कि आ, कोई सांप ही सूंघ गया हो, किसी के घर में कोई रोशनी नहीं थी। बच्चों को छुपा दिया गया था, बच्चों को इंस्ट्रक्ट कर दिया गया था कि मुँह से आवाज़ नहीं निकालनी है। सारे जवान रैबिट भी छुप कर बैठे हुए थे और सारे बुज़ुर्ग रैबिट एक बड़े से चबूतरे पर आ गए थे और अपनी मौत का इंतज़ार कर रहे थे। रात होते होते बड़ी अजीब सी घुर्राहट के साथ चमकती आँखों वाले टाइगर्स, दो तीन टाइगर होते थे जो हर साल आते थे, वो वहाँ आ गए। और जब वहाँ आकर उन्होंने उन रैबिट को देखा और उसे झपट्टा मारने ही वाले थे उस पर कि Pikachu वहाँ आ गया और Pikachu ने उस उन रैबिट को लल उन सारे टाइगर्स को ललकारा कि नहीं, तुम इस बार हमारे गाँव के दादाजी और दादी जी रैबिट्स को नहीं खाओगे, भाग जाओ यहाँ से, नहीं तो तुम्हारी खैर नहीं। टाइगर ने कहा, ये छोटा सा पिद्दू सा रैबिट हमें ललकार रहा है, इसे हमारी स्ट्रेंथ की पता नहीं है। टाइगर्स ने दहाड़ते हुए कहा उन दादाजी और दादी जी रैबिट से, समझा लो इस छुटकू से रैबिट को, अगर ज़्यादा ये बातें बनाएगा तो हम सबसे पहले इसी को खाएँगे। दादाजी और दादी जी रैबिट बार बार Pikachu से कह रहे थे, बेटा तुम क्यों आ गए, तुम चले जाओ, तुम चले जाओ। Pikachu कहने लगा, नहीं दादाजी दादी जी, मैं आप सबको छोड़कर नहीं जाऊँगा, मैं इसका सामना करूँगा और इनको भगाऊँगा। तो टाइगर्स को लगा कि ये तो छोटा सा टाइगर है, हम इसे मारकर खा जाएँगे। जैसे ही टाइगर उस Pikachu पर झपटे, Pikachu ने अपनी सारी पावर्स को ऑन कर लिया। अब Pikachu एक बहुत ही जोरदार और बहुत ही ताकतवर Pikachu बन चुका था। उसने एक मुक्के को, जैसे ही एक टाइगर ने उस पर जंप मारी, एक मुक्के में उसके होश ठिकाने लगा दिए और टाइगर दूर जाकर गिर गया और उसको एकदम बेहोशी आने लग गई। दूसरे टाइगर ने देखा कि अरे ये छोटा सा रैबिट कोई ऑर्डिनरी रैबिट नहीं है, इसके पास तो बहुत ज़्यादा पावर है। जब दूसरा टाइगर भी उस पर उछला तो इसी तरह जोरदार मुक्के से Pikachu ने उनके भी होश ठिकाने लगा दिए और Pikachu ने देखते ही देखते मैजिकल पावर से अपना शेप बड़ा करना शुरू कर लिया। करते करते वो इतना बड़ा और विशाल हो गया कि उसे देखते ही वो टाइगर भाग गए। Pikachu ने उन टाइगर्स को कहा कि तुम इस गाँव की तरफ मुड़ कर नहीं देखोगे, नहीं तो आज तुम्हारा अंत निश्चित है। उसने एक टाइगर के ऊपर जोर से अपने पैर से लात मारी और उसकी एक किक से ही वो टाइगर दूर कहीं जाकर गिर गया। ये देखते ही दूसरे टाइगर डर गए और भाग गए। Pikachu ने उन्हें वार्निंग दी कि आज से इस जंगल का रुख मत करना। अगर तुमने इस तरफ़ देखने की भी सोची तो तुम ज़िंदा नहीं बचोगे। तुम ये मत सोचना कि यहाँ पे अब कोई भी ऐसा नहीं जो तुम्हारा मुकाबला कर पाए। ये मेरा परिवार है और इसकी तरफ़ तुम नज़र उठा के नहीं देखोगे। टाइगर्स ने प्रॉमिस करा और अपनी जान की भीख मांगने लग गए। Pikachu ने उन्हें माफ़ करते हुए छोड़ दिया और ये प्रॉमिस करते हुए कि वो अब कभी इस गाँव में लौट कर नहीं आएँगे, कभी यहाँ के लोगों को परेशान नहीं करेंगे, वो टाइगर चले गए। और इस बार सालों बाद इस गाँव में, इस रैबिट्स के गाँव में जश्न मनाया गया, पटाखे चलाए गए, लोगों ने डांस किया, ढोल बजाए और न्यू ईयर मनाया। तो यही थी हमारी आज की प्यारी सी छोटी सी कहानी। Pikachu ने अपनी सुपर नेचुरल पावर का इस्तेमाल करके इस गाँव को बिल्कुल खुशहाल बना दिया था। लोग आकर Pikachu का हाथ चूम रहे थे, उसे हग कर रहे थे। दादाजी दादाजी रैबिट ने उसे बहुत सारे ब्लेसिंग्स दिए कि बेटा तुम्हारी वजह से आज इस गाँव को तुमने इतनी बड़ी उलझन से बचा लिया। और Pikachu ने कहा कि नहीं, आप सभी के मन में इतना प्यार है हर किसी के लिए और बड़े बुज़ुर्गों में अपने बच्चों के लिए त्याग करने की इतनी भावना है कि ये प्रोटेक्शन तुम्हें ईश्वर ने दिया है। वो रात सुहानी रात थी, सबने न्यू ईयर को सेलिब्रेट किया, सब अपने अपने घर सुख की नींद सो गए। अब उन्हें किसी भी टाइगर का डर नहीं था। तो यही थी हमारी आज की प्यारी सी कहानी और होपफुली तुम सभी को बहुत पसंद आई होगी। अपने फ्रेंड्स, अपने कज़न्स, अपने रिलेटिव्स, अपने स्कूल फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। बेल आइकन को हिट कर देना और इस Story से, हर Story से कुछ ना कुछ सीखना। हम कल शाम आठ बजे फिर से मिलेंगे नई Story के साथ, बहुत सारी ब्लेसिंग्स के साथ। गुड नाइट, अलविदा लेती हूँ। Bye bye, take care.